Hey guys good afternoon and welcome back to another vlog. अभी बज रहे हैं दिन के दो तो अभी मैं आया हूँ घर से बाहर। आप देख ही सकते हैं मेरे आसपास का व्यू। तो आज मैं आपको ले जाऊँगा अपनी बाग में, सेब की बाग में। जो हमारा घर है वो गांव के स्टार्टिंग में है और हमारी सेब की बाग गांव के एंड में है। तो चलिए अब सीधे आपको बाग में मिलते हैं। तो ये मैं आ गया हूँ सेब की बाग में। आप देख सकते हैं पीछे पेड़ ही पेड़ हैं। इस बाग में करीब 25 से 30 पेड़ हैं और उनके बीच में दो अखरोट के पेड़ भी हैं। एक यहाँ देख सकते हैं ये पीछे छोटा वाला, बाकी एक ये है साथ में बड़ा वाला। इसके ऊपर फल लगने स्टार्ट होगी, बाकी एक तो छोटा ही है। इस बाग में खट्टे सेब के पेड़ भी हैं जिनका यूज़ हम उनसे जैम बनाते हैं। पैर में कांटा चुभ गया। तो यहाँ नीचे देख सकते हैं घास लगा हुआ है। तो अब मैं आपको सेब दिखाता हूँ। सेब बहुत सारे हैं लेकिन छोटे हैं और उनके ऊपर अभी से ही रेड कलर आने लग गया है। और ये जो डाली आप देख सकते हैं पीछे, इस पर देखिए कितने ज़्यादा सेब हैं। बाकी ये डाली नीचे ज़मीन तक टच हो रही है। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ सेब। हैं कुछ इस तरीके से सेब, कुछ अभी हरे हैं, बाकी कुछ लाल भी हो गए हैं। तो मैं इनमें से एक आपको टेस्ट करके बताता हूँ इनका टेस्ट कैसा है। ये मैंने खट्टा वाला सेब पकड़ लिया। तो इस छोटे से पेड़ पर लाल सेब दिख रहे हैं मुझे, ये देख सकते हैं इनका रंग लाल है। तो इसको टेस्ट करते हैं, बस ये खट्टा ना निकले। ये वाला मीठा है। सच बताऊं दोस्तों तो गलती मेरी खुद की है। मैं घर से आया हूँ चप्पल पहन के, मैंने शूज़ नहीं पहना है। तो यहाँ पर मुझे दो बार एक ही पैर में कांटा चुभ गया है। और यहाँ से मैं व्यू भी इंजॉय कर रहा हूँ और साथ में है ये हैप्पी जूस और हैप्पी हैप्पी बिस्किट। तो अभी मैं जा रहा हूँ अपने दूसरे खेत में। यहाँ पर ऊपर हमारी बाग रह गई और मुझे जाना है इधर नीचे इन खेतों में। यहाँ पर हमने मक्की लगाई थी, जो वीडियो आपने देखी थी। तो यहाँ पर मुझे चेक करना है कि क्या इनके ऊपर दोबारा से घास लगा है इनके बीच में या नहीं, तो सब मुझे चेक करना है। तो अब मैं आपको वहाँ नीचे खेत में मिलता हूँ। बाकी यहाँ का व्यू देखिए, आसपास ग्राउंड। अब आपको मिलते हैं खेत में।
खेत में देख सकते हैं मक्कियाँ काफ़ी बड़ी हो गई हैं। इस खेत की वीडियो मेरे चैनल पे है तो आप वो भी देख सकते हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं ये है दाल, काली दाल, और इसने जो है ये बेल छोड़ दी है क्योंकि इनको सहारे की ज़रूरत होती है, तो इसने ये जो है मक्की के पौधे के साथ जो है ख़ुद को सहारा दे दिया है। देख सकते हैं यहाँ भी। बाकी इनके बीच में घास तो नहीं लगा हुआ है क्योंकि हमने इस खेत में दो बार निदाई की थी, जिसकी वजह से जो भी अनवांटेड घास था तो वो निकल गया है। तो ये बस यहाँ से छोटा छोटा सा रह गया है। तो अभी आ गया हूँ मैं घर में और अभी टाइम हो रहा है शाम के चार। तो अभी मुझे अपने लिए खाना बनाना है क्योंकि दिन को मैंने खाना नहीं खाया था। यहाँ पर घर में कोई नहीं है, मैं अकेला हूँ, सारे घर वाले भद्रवा गए हुए हैं। तो करीब चार दिन तक मैं अकेला ही रहूँगा, सारा काम मुझे खुद ही करना पड़ेगा। तो यहाँ पर करते हैं हम अपने व्लॉग को एंड। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर अभी तक आपने मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो जाके फॉलो करें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तब तक मिलते हैं एक नए दिन एक नए व्लॉग के साथ। बाय।